होमगार्ड भर्ती से संबंधित एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है गाइस। योगी सरकार की तरफ से नौजवानों के लिए योगी सरकार ने कर दिया ऐलान। गाइस होमगार्ड भर्ती पिछले एक साल से 2021 से इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया था। सर न्यूज़ पेपरों में बताया गया था कि बत्तीस हज़ार होमगार्डों की भर्ती जल्द की जाएगी, मगर अभी तक कोई भर्ती नहीं की गई है। होमगार्डों का मानदेय बढ़ाया जा रहा है गाइस। इनकी तैनाती 112 नंबर डायल पर की जाएगी गाइस। इनका वेतन जो है सीधे पहले ज़िले से मिलता था, अब वेतन इनका डायरेक्ट लखनऊ से इनका हेडक्वार्टर से आया करेगा। योगी सरकार ने कड़े निर्देश दिए और कहा होमगार्ड विभाग में जितने ही जितने भी पद खाली हैं जल्द ही इसका जो है ब्यौरा तैयार किया जाए। जल्द ही बोर्ड इसकी तैयारी जुटा रहा है। कितने पद खाली हैं बोर्ड बता रहा है तकरीबन 10 साल से होमगार्ड की सीधी भर्ती अभी तक नहीं हुई है। बत्तीस हज़ार पद पहले से खाली हैं, तकरीबन आठ हज़ार पद बढ़ने के और संभावना है। यहाँ पर टोटल चालीस हज़ार पदों पर जो है भर्ती निकाली जाएगी गाइस, जो कि सीधी भर्ती होगी। और योगी सरकार ने ये भी आश्वासन दिया कि इस बार भर्ती में कोई घोटाला नहीं हो पाएगा। होमगार्ड भर्ती लिखित परीक्षा और दौड़ के आधार पर की जाएगी, इसमें मेडिकल भी होगा। पुलिस की सहायता के लिए होमगार्ड अहम भूमिका निभाते हैं। योगी ने कहा है कि जल्दी इनकी भर्ती कराई जाएगी। काफ़ी दिनों से ये भर्ती अटकी हुई है। काफ़ी लोगों के कान पक चुके होंगे होमगार्ड भर्ती कब आएगी कब आएगी। होमगार्ड भर्ती को लेकर आपका क्या विचार है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। होमगार्ड भर्ती को लेकर गाइस बताया गया है कि इसमें बीस फीसद महिलाओं की भर्ती होने वाली है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही गाइस। जैसे इसकी डेट आती है वैसे ही हम आपको इसका तुरंत नोटिफिकेशन आएगा, बताएंगे कि इसका कब से फॉर्म ऑनलाइन होंगे गाइज। तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों शेयर करें।